Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S B I C S P में इन दिनों ckyc एंड जो है legency form की चर्चा जो है ज़ोर शोर से हो रही है। तो इन्हीं दो बिंदुओं पे हम आज बात करने वाले हैं इस video में कि ckyc क्यों करवा रही है bank और इसका क्या इंपॉर्टेंस है और इस legency form क्या है उसके बारे में भी इस video में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। चलिए हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे C K Y C and legency form के बारे में। तो यहाँ हमने आपको जो है जो है ckyc से रिलेटिव यहाँ पे दो तीन प्रकार का पूरा डिटेल्स में हमने आपको वीडियो प्रोवाइड किया था, जिसमें कि हमने ckyc का मतलब और ई ckyc और ckyc का मतलब यानी कि पूरा मीनिंग वहाँ पे डिस्क्राइब हमने किया था। तो यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में आपको बता दें कि ckyc का मतलब होता है कि नो योर कस्टमर, और यहाँ पे जो है ई ckyc का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो भी ckyc हम करते हैं, जैसा कि आधार, अगर हमको ई के आधार के माध्यम से उसका फिंगरप्रिंट लेकर के या एक तरह से कहें कि ओ टी पी के थ्रू जो है ई ckyc करते हैं, यानी कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ यानी कि आयरिस से भी स्कैन करके ई ckyc किया जाता है, तो जो भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ckyc किया जाता है उसको ई ckyc कहा जाता है। और एक होता है ckyc। ckyc का मतलब होता है सेंट्रलाइज ckyc। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो भी अभी तक ckyc ई ckyc जो हो रहा था बैंकों में, तो वो जो, जो है डाटा जो है बैंकों तक ही सीमित ज़्यादातर वो डाटा थे। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक नया चीज़ लाया ckyc। ऐसे में सेंट्रलाइज ckyc होता है, सभी कस्टमर का ckyc किया जाता है। ckyc में उसका पूरा डाटा को स्कैन करके, यानी कि एक तरह से कहें कि गवर्नमेंट के नज़र में वो सारा डाटा होता है, आरबीआई के नज़र में वो सारा डाटा इकट्ठा होता है कहीं पे, उसको आप ckyc कह सकते हैं। तो ऐसे में हाल ही में जो है ckyc कुछ साल पहले ही लॉन्च किया गया। ऐसे में बहुत सारे ऐसे कस्टमर हैं जिनका कि ckyc पेंडेंसी रह गया। किन लोगों का पेंडेंसी रह गया हमारे CSP account का, सबसे पहले उस चीज़ को हम समझ लेते हैं। जो भी bank को फॉर्म प्रोवाइड हुआ, यानी कि जो भी उनको फॉर्म मिला, उसको जो है bank उसको स्कैन करके ckyc अपने पोर्टल से यानी कि अपने सिस्टम से वो कंप्लीट कर दी। लेकिन बहुत सारे ऐसे हमारे पास जो है पेंडेंसी अकाउंट रह गए कि जो कि पहले जो अकाउंट जो मेकर एंड चेकर होते थे ब्रांच में, तो CSP एंड जो है लिंक ब्रांच के बीच में वो कहीं फॉर्म मिस हो गया या कहीं मान लीजिए मिस हो गया, इसके वजह से उन सभी अकाउंट का जो है ckyc नहीं हो पाया। उसी को जो है bank अभी जो है legency form के रूप में आपसे मांग रही है कि जो भी आपका पेंडेंसी है legency form जो आपने bank को प्रोवाइड नहीं किया है या bank में वो फॉर्म मान लीजिए रखे रखे ख़राब हो गया, इस वजह से उसको legency form में लिया जाता है, उस फॉर्म को इकट्ठा किया जाता है और उसका ckyc करना होगा, यानी कि सेंट्रलाइज ckyc करना होगा। मेरे पास बहुत सारे कस्टमर का यहाँ पे डायरेक्ट जो है ckyc करने का यहाँ पे ऑप्शन प्रोवाइड कर दिया गया है, जिसमें कि आधार जुड़ा हुआ है, उसका हम इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ckyc कर देते हैं अपने पोर्टल से। वो सक्सेसफुली जो है bank के सर्वर में और जो है सेंट्रलाइज ckyc के सर्वर में वो स्टोर हो जाता है। लेकिन बहुत सारे कस्टमर में जो है एक आधार से उनका जो है अटैच नहीं है उनका अकाउंट, वैसे में उस अकाउंट को हमें legency form के रूप में मांगा जाता है। उस फॉर्म को हमें इकट्ठा करके bank को प्रोवाइड करना है और bank उसको स्कैन करके उसका ckyc कंप्लीट करेगी, यानी कि सेंट्रलाइज ckyc कंप्लीट करेगी। तो यहाँ पे जो है गवर्नमेंट का काफ़ी जो है बैंकों के ऊपर प्रेशर है ckyc करने के लिए। ऐसे में जो है हमारे पास भी ckyc पेंडेंसी है CSP के पास, वैसे में उस सभी अकाउंट का ckyc हमें जो है या अपने यहाँ से हम अपने पोर्टल से करें या जिनका हम नहीं कर पा रहे हैं हमें ब्रांच से कराना होगा। तो इस video में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि SBI CSP से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।